इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं how to check the mutual fund status with the folio number. जी हाँ, तो देखिए कई लोग बहुत सारे ऐप्स के ऊपर इन्वेस्टमेंट करते हैं म्यूचुअल फंड के लिए, लेकिन वेरीफाई कैसे किया जाए कि हम उन ऐप के ऊपर जिसके ऊपर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं क्या एक्चुअल में एएमसी के पास में पैसा पहुंच रहा है कि नहीं पहुंच रहा। तो देखिए आज के इस वीडियो के अंदर स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताने वाला हूं कि folio number क्या होता है, folio number आपको कैसे चेक करना है, कौन सी साइट पे जाके चेक करना है, कैसे स्टेटमेंट डाउनलोड करना है। रिसेंटली आप लोगों ने देखा होगा ग्रो के ऊपर एक ट्रांजेक्शन हुआ था जहां folio number तो दिखा रहा था बट एक्चुअल में वो folio number एग्जिट नहीं करता था ड्यू टू टेक्निकल इश्यूज। तो ऐसे सिचुएशन आपके साथ में ना हैपन हो और आप जहां पे भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं आप प्रॉपर तरीके से वेरीफाई कर सके, तो ये सारी जानकारी देने वाला हूं भाई एक ही वीडियो के अंदर, तो प्लीज़ पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। पहले बात करते हैं कि भाई folio number आखिर होता क्या है। तो एक सिंपल सी लैंग्वेज के अंदर बात करूँ तो ये एक अल्टीमेटली आपका बैंक अकाउंट नंबर है। जी हाँ, तो यहाँ पे जिस भी एएमसी के साथ में आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो वो एएमसी कंपनी एक यूनिक folio number जनरेट करती है जो अल्टीमेटली आपके पैन कार्ड नंबर के साथ में लिंक होता है। तो कल को मान लो ये ग्रो हो गया, पेटीएम मनी हो गया, ज़ीरोधा हो गया, या जितने भी ब्रोकर है ये सब लोग अगर बंद भी हो जाते हैं ना तो आपका पैसा पूरी तरीके से सेफ होता है। आपको सिर्फ अपना folio number बताना पड़ता है एएमसी कंपनी को और आपको पता लग जाता है कि आपके पास कितनी होल्डिंग है। फिर आप रिडीम करना चाहते हो, जो भी करना चाहते हो आप आराम से कर सकते हो, लेकिन इसके लिए आपके पास folio number होना ज़रूरी है। अब भाई बात करते हैं कि folio number पता कैसे चलेगा। जी हाँ, तो देखिए वैसे तो बहुत सारे तरीके, लेकिन मैं आपको सबसे सिंप्लीफाई तरीका बताने वाला हूँ, ऑफिशियल तरीका, जो कि है कैम्स और के फिनटेक की वेबसाइट के थ्रू। तो भाई स्क्रीन के सामने देख सकते हो, मैं आपको ये लिंक जो है एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा। तो यहाँ पे कैम्स और के फिनटेक हमारे इंडिया के अंदर ये दो एंटिटीज़ है जो जितनी भी एएमसी कंपनीज है सभी का काम हैंडल करती है। तो आपने भले किसी भी ऐप के थ्रू, किसी भी एजेंट के थ्रू इन्वेस्ट क्यों ना कर रखा हो, सारी इन्फॉर्मेशन ये आपको स्टेटमेंट निकाल के देगा। तो ये होता है भाई Consolidate Statement. तो आपको अलग अलग वेबसाइट पे जाने की ज़रूरत नहीं है, चाहे तो कैम्स की वेबसाइट पे चले जाओ या के फिनटेक की वेबसाइट पे चले जाओ, दोनों पे ही आपको करना क्या है, आपको Consolidate Statement निकालना है। देखो यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे आपको सिंपली जो है समरी वाले बटन पे क्लिक करना है। अगर डिटेल स्टेटमेंट चाहिए तो डिटेल पे क्लिक करना है, लेकिन मैं आपको समरी बता देता हूँ, उससे भी आपको चीज़ें पता लग जाती है। यहाँ पे अपनी जो है डेट सेलेक्ट कर ली कि कब तक का आपको पोर्टफोलियो चाहिए। जो पोर्टफोलियो के अंदर आपने जो म्यूचुअल फंड बेच दी है अगर उसकी भी अगर आपको डिटेल्स चाहिए तो with the zero balance folio आप सेलेक्ट कर सकते हो। आप कुछ नहीं करना, अपनी सिंपली ईमेल आईडी डालो, अपना पैन नंबर डालो और एक पासवर्ड सेट करके सिंपली सबमिट बटन पे क्लिक कर दो। तो भाई थोड़ी देर में आप देखोगे तो आपको कैम्स की तरफ से अपनी ईमेल आईडी के ऊपर एक प्रॉपर पीडीएफ मिल जाता है और इस पीडीएफ का पासवर्ड ऑब्वियसली बात आपने सेट किया हुआ है तो ओपन कर लीजिए। तो भाई स्क्रीन के सामने देख सकते हो इस टाइप की ये आपको पीडीएफ दिखने वाली है जिसके अंदर के फिनटेक और कैम्स दोनों की तरफ से आपको डेटा मिलने वाला है। और सबसे अच्छी बात यहाँ पे आपको folio number मिलता है, ISN number मिलता है, स्कीम का नाम हो गया, उस स्कीम के अंदर कितने पैसे आपने इन्वेस्ट कर रखे, कितने यूनिट आपके पास में है, और as per the NAV date, जैसे आज की जो NAV date है उसके अकॉर्डिंग उस स्कीम की राइट now आज की डेट के अंदर क्या वैल्यू है और प्लस इसका रजिस्ट्रार कौन है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन भाई इस कंसोलिडेटेड अकाउंट समरी के अंदर आपको दिखने वाली है। तो यहाँ पे भाई अल्टीमेटली आपको अपना पूरा टोटल दिख जाएगा, आपके पैन कार्ड के अगेंस्ट में कितना म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट, कितना कॉस्ट लगा हुआ है और राइट now उसके अंदर अभी राइट now market के अंदर उसका वैल्यू क्या है, तो वो आपको वैल्यूएशन दिख जाएगा। प्लस आप मान लो कोई पेटीएम मनी हो गया, ग्रो हो गया या किसी भी ऐप के ऊपर भी इन्वेस्टमेंट करते हो ना, तो सिंपली वहां पे भी आपको प्रॉपर एक folio number दिखा देता है। तो अगर आप क्रॉस चेक करना भी चाहते हो तो यहाँ पे इस folio number को कॉपी करके आप अपने स्टेटमेंट के अंदर फाइंड कर सकते हो। अब चलो एक और तरीका बताता हूँ कि आपको ये भी वेरीफाई करना है कि यहाँ पे तो बहुत सारी AMC के भाई नाम दिए हुए हैं, तो एक्चुअल में उन AMC के पास में ये मेरा folio number एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता, ये कैसे पता किया जाए। तो यार इसको पता करने का भी बड़ा ही ना सिंपल तरीका है। आप जिस भी AMC की साइट के ऊपर चेक करना चाहते हो उनकी साइट के ऊपर चले जाओ। जैसे एक दो एग्जाम्पल दे देता हूँ। मान लो मैं एक्सिस म्यूचुअल फंड की वेबसाइट के ऊपर चला गया, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आप डायरेक्टली अब लॉगिन कर सकते हो। सभी AMC के पास में आपका पूरा पहले से डेटा रहता है अगर आप किसी भी स्कीम के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हो। तो जैसे मान लो यहाँ पे मैं अपना पैन नंबर और एक OTP डालूंगा, तो भाई मैं जैसे ही यहाँ पे लॉगिन करूंगा OTP डाल के सिंपली, तो यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे ना आपको folio number देखने को मिल जाएंगे। जी हाँ, अब इन folio number को क्या कर सकते हो भाई, आप अपने स्टेटमेंट के अंदर फाइंड कर लो। तो यहाँ पे स्क्रीन के सामने आप देख सकते हो आपका जो folio number होगा उससे अगर आपकी मल्टीपल भी स्कीम्स है तो वो आपको ईजिली तरीके से दिख जाएगी कि हाँ यार मेरी एक्सेस के अंदर इतनी इतनी स्कीम चल रही है और राइट now उसकी वैल्यूएशन क्या है। ऐसे मान लो जैसे मैं UTI की वेबसाइट के ऊपर चल जाता हूँ, UTI mutual fund की, तो जहाँ पे भी आपका मतलब पैसा लगा हुआ है, जिस भी स्कीम को आप वेरीफाई करना चाहते हो, यहाँ पे अगेन सिंपली आप लॉग इन कर लो। अगर आपका अकाउंट नहीं बना हुआ तो एक बार यहाँ पे रजिस्टर कर लो। हर जगह सिंपली आपको अपना सिर्फ पैन नंबर डालना है। यहाँ पे जो रजिस्टर मोबाइल नंबर होता है, जो रजिस्टर ईमेल आईडी होती है, वो ऑलरेडी उनके पास में होती है। तो यहाँ पे जैसे मैं अगेन यहाँ पे अपना पैन नंबर डाल के OTP select करूंगा तो पहले से भाई मेरा यहाँ पे रजिस्ट्रेशन होगा, चाहे मैंने जिंदगी में एक बार भी वेबसाइट नहीं खोली है, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि भाई जिस भी AMC के अंदर आप पैसे लगा रहे हो उनके पास सारा डेटा होता है। अब भाई यहाँ पे भी आप देख सकते हो आपको ना folio number देखने को मिल जाएंगे। जैसे ये एक folio number जो है मेरे पैन कार्ड के नेम पे यहाँ पे एक्टिवेटेड है, तो इसको अगेन मैं यहाँ पे सर्च करूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो UTI का निफ्टी 50 इंडेक्स फंड 48,000 का ये मेरे को दिख गया है। और यहाँ पे भी सेम पैसा लगा हुआ है 48,000, जिसके भी राइट now current value 75 के है और स्टेटमेंट में भी आप देख सकते हो ऑलमोस्ट उतनी ही वैल्यू है। तो भाई इस तरह से आप प्रॉपर वेरीफाई कर सकते हो कि जहाँ पे भी आपका पैसा लग रहा है, आप AMC की साइट पे भी जाके चेक कर सकते हो प्लस cams और के फिनटेक के थ्रू भी चेक कर सकते हो। इसके अलावा भाई एक और तरीका ये है कि आप सिंपली MF central के ऊपर अपना एक अकाउंट ओपन कर लो, तो वहाँ पे क्या होगा, एटलीस्ट आपकी जो नॉन डीमैट होल्डिंग्स होती है वो एटलीस्ट आपको यहाँ पे प्रॉपर तरीके से दिखा देगा। तो यहाँ पे आपके सारे ट्रांजेक्शन, आपके सारे folio number, सब कुछ आपको स्कीम वाइज डिटेल्स दिखाता है। वैसे इसके ऊपर मेरा पूरा एक सेपरेट वीडियो ऑलरेडी बना हुआ है कि इसके ऊपर रजिस्ट्रेशन करना है तो क्या करना है। बाकी अगर आप cams और के फिनटेक के थ्रू भी चेक करते हो तो भी यहाँ पे इनफ है। तो भाई अब आप लोगों को पता लग गया होगा कि ये folio number आखिर होता क्या है, प्लस इसको आप कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हो, प्लस किसी भी ऐप के थ्रू इन्वेस्ट कर रहे हो तो बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है कि अगर कल को वो ऐप बंद हो गई तो मेरे फोलियोज वगैरह का क्या होगा। सिंपली आप कंपनी की AMC website पे जाओ, वहाँ पे अपना पैन नंबर डालो और सारी डिटेल्स आपको निकल के आ जाती है। फिर वहीं से आप अपने म्यूचुअल फंड रिडीम सेल कर सकते हो। जो भी आपकी इच्छा है, जो भी आपका डिसीजन है, उसके अकॉर्डिंग आप एक्ट कर सकते हो। तो guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.